हेलो फ्रेंड, कैसे हैं आप? आपके अपने यूट्यूब चैनल पर मैं रवि आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। दोस्तों, प्राचीन भारत के इतिहास में आज हम लोग कवर करेंगे मौर्यकालीन भारत। मौर्यकालीन भारत में 322 से लेकर 185 ईस्वी पूर्व में जो भी घटना घटित हुए हैं और आपके एग्जाम में कहीं ना कहीं पूछने की हाई प्रोबेबिलिटी है, उसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। और हम लोग मौर्य काल से जितने objective पॉइंट बनेंगे उसके ऊपर हम लोग इसमें कवर करेंगे। और मौर्य मौर्य वंश में प्रमुख शासक के रूप में चंद्रगुप्त मौर्य, बिंदुसार और अशोक के बारे में इसमें डिटेल में हम लोग चर्चा करेंगे और उसी के ओर हम लोग objective देखने वाले हैं। तो आइए बिना समय बर्बाद किए हुए हम लोग शुरू करेंगे। चलिए नेक्स्ट है, मगध की राजधानी थी, कहाँ थी दोस्तों मगध की राजधानी? तो गिरिव्रज थी। गिरिव्रज राजगीर को भी कहा जाता है, ठीक है, राजगीर का नाम गिरिव्रज है। गिरिव्रज कहाँ है दोस्तों? बिहार में, बिहार में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट है, सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है, तो कहाँ पे उपलब्ध है? तो अनुगोत्तर निकाय में सोलह महाजनपदों की सूची उपलब्ध है। जब हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे तो सोलह महाजनपदों के ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे। चंद्रगुप्त मौर्य के सैन्य अभियानों की सफलता की जानकारी कहाँ से मिलती है? तो रुद्रदामन के जूनागढ़ अभिलेख से मिलती है। चलिए नेक्स्ट है, मौर्य वंश की जानकारी मिलती है कहाँ से मिलती है? तो अर्थशास्त्र और विष्णु पुराण से मौर्य वंश की जानकारी मिलती है। नेक्स्ट है, मौर्य वंश का संस्थापक था, तो मौर्य वंश का संस्थापक चंद्रगुप्त मौर्य को माना जाता है। और चंद्रगुप्त मौर्य पराजित किया था सेल्यूकस निकेटर को, और सेल्यूकस निकेटर उस समय का तत्कालीन यूनानी शासक था। और सेल्यूकस निकेटर ने अपने, अपने राजदूत को मेगास्थनीज को चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में भेजा था। और सेल्यूकस निकेटर जब चंद्रगुप्त से पराजित होते हैं उसके बाद एक संधि होती है, उस संधि में सेल्यूकस निकेटर ने अपने पुत्री का शादी हेलेना का चंद्रगुप्त मौर्य से शादी होता है। उसके बाद कहा जाता है कि 500 हाथी उपहार के रूप में चंद्रगुप्त मौर्य को मिला था और चार राज्य दहेज के रूप में मिला था। तो इसके ऊपर हम लोग आएंगे तो डिटेल में चर्चा करेंगे एक वीडियो में। चलिए नेक्स्ट है, सुदर्शन झील का निर्माण कराया था, तो किसने कराया था? तो चंद्रगुप्त मौर्य ने सुदर्शन झील का निर्माण कराया था, ठीक है दोस्तों। और दोस्तों हम बता दें कि इससे पहले हम लोग प्राचीन धार्मिक आंदोलन में बौद्ध और जैन धर्म के बारे में डिटेल में हम लोग उसमें जो जो objective पॉइंट बनेंगे वो, वो हम लोग कवर किए थे। उसके बाद प्रागैतिहासिक काल, उसके बाद सिंधु घाटी सभ्यता, उसके बाद हम लोग पढ़ेंगे वैदिक काल पढ़े थे, प्राचीन धार्मिक आंदोलन, प्राचीन धार्मिक आंदोलन के बाद मौर्य काल। इसके बाद हम लोग पढ़ेंगे गुप्त काल, गुप्तोत्तर काल। ऐसे ही प्राचीन प्राचीन भारत को समाप्त करेंगे। उसके बाद मध्यकालीन की ओर आएंगे, उसके बाद आधुनिक की ओर आएंगे। अगर चैनल पर नए हैं तो subscribe, like और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करेंगे। चलिए नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त अनुयायी था। तो किसके अनुयायी था चंद्रगुप्त? तो जैन धर्म के अनुयायी था, जैन धर्म को मानता था चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त मौर्य के गुरु एवं महामंत्री थे। तो दोनों गुरु एवं महामंत्री थे चाणक्य थे। चाणक्य गुरु एवं महामंत्री चंद्रगुप्त मौर्य के थे। और आते हैं चंद्रगुप्त मौर्य के मंत्री एवं महामंत्री के बारे में कुछ चर्चा करते हैं चाणक्य के ऊपर। तो चाणक्य का बचपन का नाम अगर पूछता है दोस्तों तो विष्णुगुप्त है, विष्णुगुप्त। उसके बाद चाणक्य तक्षशिला विश्वविद्यालय में शिक्षक भी रह चुके हैं और इनके पिता का नाम चाणक्य था। ठीक है दोस्तों, चलिए नेक्स्ट है, अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था। नेक्स्ट है, शिलालेख का प्रचलन प्रारंभ किया, किसने किया था? तो अशोक ने शिलालेख का प्रचलन सर्वप्रथम प्रारंभ किया था और अशोक को शिलालेख का जनक भी कहा जाता है। नेक्स्ट है, अशोक ने धम्म, धम्म माने धर्म होता है, स्वीकारा था, माने बौद्ध धर्म स्वीकारा था। तो कलिंग युद्ध दो सौ इकसठ ईसा पूर्व में जो कलिंग युद्ध हुआ था उसके बाद जो धम्म को स्वीकारा था, बौद्ध धर्म को स्वीकारा था। नेक्स्ट है, तो यही कलिंग युद्ध में बहुत सारे संहारक को देखकर विचलित होता है अशोक और परिणाम स्वरूप उसने बौद्ध धर्म को स्वीकार लेता है। तो ये नेक्स्ट है, अशोक ने बौद्ध धर्म के प्रचार के लिए श्रीलंका भेजा था। तो किसको भेजा था श्रीलंका? तो महेंद्र ओ सिंह मित्रा को श्रीलंका भेजा था। चलिए नेक्स्ट है, चाणक्य रचित अर्थशास्त्र पुस्तक है। तो किस पे चाणक्य रचित अर्थशास्त्र पुस्तक है? तो प्रशासन के ऊपर। ठीक है, तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है दोस्तों, आप याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आने वाले प्रसिद्ध यूनानी था। तो कि, कौन था? तो मेगास्थनीज। मेगास्थनीज सेल्यूकस निकेटर का राजदूत था। ठीक है, और चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आता है, जो कि इंडिका में इसका प्रमाण भी मिलता है। चलिए नेक्स्ट है, अपने जीवन के अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था। तो चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिनों में जैन धर्म को अपनाया था और अशोक अंतिम दिनों में किसको अपनाया था? बौद्ध धर्म को अपनाया था। ठीक है, इसको याद रखिएगा। नेक्स्ट है, शिलालेख का प्रचलन प्रारंभ किया था। तो अशोक ने शिलालेख का प्रचलन प्रारंभ किया था। नेक्स्ट है, चंद्रगुप्त मौर्य के दरबार में आने वाले व्यक्ति मेगास्थनीज था। ठीक है, चलिए आते हैं नेक्स्ट की ओर। चंद्रगुप्त मौर्य ने अपने अंतिम दिन दिन बिताए, कहाँ पे बिताए थे? तो श्रवण बेलगोला में बिताए थे और यहीं पे उनको मृत्यु हो जाती है, प्राण त्यागते हैं दो सौ अंठानवे बीसी यानी ईसा पूर्व में। बहुत सारे किताब में दो सौ संतानवे भी मिलेंगे। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, अशोक का राज्य अभिषेक हुआ था। तो दो सौ उनहत्तर बीसी यानी ईसा पूर्व में अशोक का राज्य अभिषेक हुआ था। दोस्तों यह वीडियो कैसा लग रहा है हमको जरूर कमेंट में कहिएगा। चलिए नेक्स्ट है, अशोक का सबसे लंबा स्तंभ अभिलेख सातवां स्तंभ अभिलेख को माना जाता है। जब हम लोग स्तंभ अभिलेख पढ़ेंगे तो सारे स्तंभ अभिलेख को जो जो इंपॉर्टेंट है वो, वो हम लोग डिटेल में पढ़ेंगे। चलिए नेक्स्ट है, अशोक का नाम अशोक कहाँ मिलता है? तो मास्की एवं गुजरा अभिलेख से मिलता है अशोक का नाम अशोक। नेक्स्ट है, अशोक ने अपने अशोक ने स्वयं को मगध का सम्राट बनाया था। तो भ्रावु स्तंभ लेख में इसका प्रमाण भी मिलता है। ठीक है, स्तंभ लेख से यह स्वयं को मगध का सम्राट बनाया था। नेक्स्ट है, अशोक युद्ध की विजय और विनाश का वर्णन है तो कहाँ पे मिलता है? तो अशोक के शिलालेख तेरहवें शिलालेख में अशोक का युद्ध, विजय और विनाश का वर्णन मिलता है। चलिए नेक्स्ट है, सांची स्तूप बनाया था। तो अशोक ने सांची स्तूप बनाया था। उसके बाद श्री श्रीनगर की स्थापना किया था। तो अशोक द्वारा श्रीनगर की स्थापना किया था। सांची के स्तूप दोस्तों और भी आप याद रखें, सारनाथ, सारनाथ स्तंभ, स्तंभ किसने बनाया था? तो अशोक ने बनाया था। जिस सारनाथ को दोस्तों भारत सरकार द्वारा राष्ट्रीय प्रतीक चिन्ह के रूप में भी माना गया है। चलिए इसको याद रखें। नेक्स्ट है, अशोक के अभिलेखों को सर्वप्रथम पढ़ा तो जेम्स प्रिंसेस, जेम्स प्रिंसेस होगा दोस्तों। प्रिंसेस ने सर्वप्रथम अशोक के अभिलेखों को पढ़ा था अठारह सौ सैंतीस ईस्वी में। ठीक है, नेक्स्ट है, अशोक के अभिलेखों की खोज 1750 में की गई थी तो ट्रीफेनलर, ट्रीफेनलर ने अशोक के अभिलेखों की 1750 ईस्वी में यह खोज की थी। नेक्स्ट है, मौर्य वंश का अंतिम शासक था तो बृहद्रथ था। मौर्य वंश का अंतिम शासक बृहद्रथ था। नेक्स्ट है, हरिसेन का इलाहाबाद प्रशस्ति लेख की जानकारी देता है तो समुद्रगुप्त देता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट है, हर्यक वंश का संस्थापक था, कौन था? बिंबिसार था। हर्यक वंश का संस्थापक बिंबिसार था। नेक्स्ट है, अमित्रघात के रूप में प्रसिद्ध था तो बिंदुसार था। ठीक है, तो दोस्तों ये रिवीजन के तौर पे आप समझिए, आप लोग को तो पूरा, अ, याद भी होगा, तो रिवीजन के तौर पे समझिए आप। चलिए नेक्स्ट है, जनपद, जनपद आवन, अवंती की राजधानी थी तो उज्जैन थी। दोस्तों मैं डिटेल में नहीं बता रहा हूँ क्योंकि यह वीडियो बहुत लंबी बन जा-, जाएगी तो आप लोग छोड़ के चल जाइएगा, इसलिए मैं शॉर्ट में वीडियो बना रहा हूँ। और आप लोग देखते कहाँ हैं वीडियो, 1 मिनट 2 मिनट 3 मिनट ही देखते हैं, उसके बाद छोड़ के चले जाते हैं। चलिए नेक्स्ट है, नंद वंश का अंतिम शासक था तो घनानंद था। चलिए नेक्स्ट है, भारत पर आक्रमण 326 बीसी करने वाला प्रथम विदेशी था तो सिकंदर था। भारत पर आक्रमण करने वाला प्रथम विदेशी सिकंदर था। नेक्स्ट है, सिकंदर और पोरस के मध्य युद्ध कहलाता है तो हाइडेस्पीच का युद्ध सिकंदर और पोरस के मध्य का युद्ध कहलाता है। नेक्स्ट है, सातवाहन वंश की स्थापना की थी तो सिमुक ने सातवाहन वंश की स्थापना किया था। नेक्स्ट है, भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए थे तो हिंद यूनानियों ने भारत में सबसे पहले सोने के सिक्के जारी किए थे। चलिए नेक्स्ट है, दस राग राज्य, इसको दस राज्य भी बोलते हैं, यानी दस राजाओं का युद्ध लड़ा गया। किसके बीच लड़ा गया था? तो परुष्णी नदी के तट पे लड़ा गया था। ठीक है, यहाँ पे दोस्तों पूछ रहा है लड़ा गया, कहाँ पे लड़ा गया? तो परुष्णी नदी के तट पे लड़ा गया था। चलिए नेक्स्ट है, रुद्र सोने के सिक्के चलाए तो कुश-, कुषाणों द्वारा रुद्र सोने के सिक्के चलाया गया। चलिए नेक्स्ट है, शीशे का सिक्के जारी किया था, किसने किया था? सातवाहनों द्वारा शीशे के सिक्के जारी किया गया था। नेक्स्ट है, सर्वाधिक स्वर्ण मुद्राएं जारी हुई थी तो गुप्त काल में सर्वाधिक मुद्राएं स्वर्ण मुद्राएं जारी हुई थी। और इसके बाद हम लोग गुप्त काल के ओर पढ़ेंगे, जितने objective पॉइंट बनेंगे उसके ऊपर हम लोग चर्चा करेंगे और गुप्तोत्तर काल की ओर हम लोग आएंगे। चलिए नेक्स्ट है, थोड़ा ही है दोस्तों अब।
नेक्स्ट है, कुषाण वंश का संस्थापक था तो कुजुल कडफिसेस कुषाण वंश का संस्थापक था। नेक्स्ट है, चांदी का सिक्का सर्वप्रथम चलाया था तो चंद्रगुप्त द्वितीय ने चांदी का सिक्का सर्वप्रथम चलाया था। नेक्स्ट नेक्स्ट है, कुषाण वंश का प्रसिद्ध शासक था तो कनिष्क था। नेक्स्ट है, कनिष्क की दूसरी राजधानी थी तो मधुरा थी, मथुरा, और पहली राजधानी दोस्तों पुरुषपुर थी। नेक्स्ट है, बुद्ध मूर्ति का निर्माण शुरू हुआ था तो कुषाण काल में शुरू हुआ था बुद्ध मूर्ति का निर्माण। नेक्स्ट है, सात शक सामंत की शुरुआत की थी तो कनिष्क ने अठहत्तर ईस्वी में शक सामंत की शुरुआत की थी। तो दोस्तों हम लोगों ने मौर्य वंश से जितने सारे objective पॉइंट बनने वाले हैं उसको कवर कर चुका हूं, और नेक्स्ट में हम लोग गुप्त काल, गुप्तोत्तर काल के बारे में चर्चा करेंगे। और दोस्तों यह वीडियो कैसा लगा हमको जरूर कमेंट में कहिएगा, और आपके द्वारा जो भी सजेशन है वो भी हमको कमेंट में कह सकते हैं। और दोस्तों अगर चैनल पर नए हैं तो subscribe, like और दोस्तों के साथ जरूर शेयर करें ताकि हमको मोटिवेशन मिले। चलिए दोस्तों हम लोग फिर नेक्स्ट वीडियो में मिलेंगे। Thank you, thank you so much. जय हिंद, जय भारत।